नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, gramin dak sevak यानी कि GDS की नई भर्ती आ चुकी है दोस्तों। पहले भी चालीस हज़ार वैकेंसी आई थी, अभी भी दोस्तों बारह हज़ार आठ सौ से ऊपर वैकेंसी आई हुई है। दोस्तों, gramin dak sevak की बहुत ही अच्छी जॉब है। अगर आपकी कहीं जॉब नहीं लगी है अभी फ़िलहाल तो आप इसको आप ज्वाइन कर सकते हो अगर आपकी दसवीं में अच्छी परसेंट है। दोस्तों, यहाँ पे आपका कोई भी एग्ज़ाम नहीं होने वाला है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे आपकी जो दसवीं क्लास की जो परसेंट होगी उसी से आपकी मेरिट यहाँ पे बनने वाली है। तो दोस्तों, जिन भाइयों की परसेंट अच्छी है तो वो यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं और अपने नज़दीकी अपनी पोस्टिंग ले सकते हैं। दोस्तों, हम इम्पोर्टेंट डेट्स की हम बात करें तो इम्पोर्टेंट डेट्स यहाँ पे होने वाली है आपकी बाईस तारीख से ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों और ग्यारह छः तक ये चलेगा, यानी कि दोस्तों ग्यारह जून तक ये आपका चलने वाला है। और एडिट और करेक्शन की हम बात करें दोस्तों, एडिट और जो करेक्शन है वो आपका बारह छः दो हज़ार तेईस से लेके चौदह छः दो हज़ार तेईस तक चलने वाला है। तो दोस्तों, अभी काफ़ी टाइम है, आप बढ़िया से जहाँ भी आप जिस राज्य से भी आप बिलोंग करते हो वहाँ पे आप इसका फॉर्म ज़रूर भरिएगा। अब दोस्तों हम यहाँ पे सैलरी की बात कर लेते हैं। दोस्तों, सैलरी यहाँ पे थोड़ी सी आपकी कम रहने वाली है और लेकिन ठीक है दोस्तों, जब आप जहाँ भी आ, अपने ज़िले लेवल पे या तहसील लेवल पे जहाँ भी आप रह रहे हैं तो घर के घर में आपकी पोस्टिंग हो सकती है दोस्तों, अगर आपकी दसवीं में अच्छी परसेंट है। तो दोस्तों यहाँ पे जो सैलरी आपको मिलने वाली है BPM जो कि branch post master होता है, तो यहाँ पे इसके लिए दोस्तों यहाँ पे बारह हज़ार इन्होंने पे स्केल रखा है। और ये है असिस्टेंट branch post master, इसकी यहाँ पे दस हज़ार रखा हुआ है और दोस्तों दस हज़ार से चौबीस हज़ार सात सौ तक है। यहाँ पे दोस्तों ये बेसिक है, इसके अलावा यहाँ पे आपको डियरनेस अलाउंस भी दिया जाएगा, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो भी अभी चल रहा हो अड़तीस चालीस परसेंट, तो उस हिसाब से आपको ये सैलरी बढ़ा के मिलेगी। दोस्तों यहाँ पे जो सैलरी है वो टी आर सी ए के हिसाब से मिलेगी। टी आर सी ए का मतलब होता है टाइम रिलेटेड कंटिन्यूटी अलाउंस। तो दोस्तों ये आप याद रखना। एज लिमिट की हम बात करें दोस्तों, पहले हम जॉब प्रोफाइल के बारे में बात कर लेते हैं। जो branch post master होता है BPM, इसकी जो जॉब प्रोफाइल वो क्या रहती है। तो दोस्तों इसकी जो जॉब प्रोफाइल है, day to day postal operation of branch post office and India Post Payment Bank I P P B in the manner as prescribed by the department of the time to time. तो दोस्तों जो दिन प्रतिदिन जो पोस्टल के जो कार्य हैं, मतलब Post office के कार्य हैं, तो वो आपको करने रहेंगे और इंडिया पोस्ट की जो पेमेंट बैंक है उसको भी आपको मैनेज करना रहेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे marketing and promotion of products and service being provided by the department and operating various service in the customer service centre C S C of the department E T C. तो दोस्तों यहाँ पे मार्केटिंग एंड प्रमोशन, दोस्तों जो Post office के जो प्रोडक्ट हैं उसकी आपको मार्केटिंग के लिए जाना पड़ेगा दोस्तों। जो ग्राहक रहेंगे उनको आपको समझाना पड़ेगा, तो ये भी आपको काम वहाँ पे करना पड़ सकता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो सीएससी सेंटर है उसके काम भी आपको वहाँ पे करना पड़ सकता है। इसके बाद in the single handed BO, फिर है BPMS have the overall responsibility of smooth and timely functioning of the office including mail convenience and mail delivery. दोस्तों जितने भी मेल आएंगे तो उनका आपको लेखा जोखा और मेल डिलीवरी सभी का आपको लेखा जोखा रखना पड़ेगा। दोस्तों पोस्ट ऑफिस से संबंधित जितने भी कार्य होते हैं वो आपको यहाँ पे करना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे जीडीएस की बात करें तो जीडीएस का जो काम होता है, जीडीएस में सबसे ज़्यादा वैकेंसी होती है, जो कि दोस्तों यहाँ पे जो जीडीएस है वो असिस्टेंट branch post master या जीडीएस एक ही होता है। तो यहाँ पे इन्होंने ड्यूटी बताई है sale of stamps and stationery, यानी कि स्टाम्प्स और स्टेशनरी की बिक्री करना है। Convenience and delivery of mail at door step, exchange the mail the with account of ETC deposit payment other transactions of IPPB। तो दोस्तों जो आ, मतलब डोर की डिलीवरी है, आपको घर घर जाके डोर मतलब आपको पोस्ट ऑफिस के जो लेटर हैं वो डाक देनी पड़ेगी। इसके अलावा जो इसकी जो पेमेंट का जो मामला रहता है वो भी आपको काम करना पड़ेगा। इसके बाद टू असिस्ट बीपीएम, जो ब्रांच पोस्ट मास्टर ने जो कार्य सौंपा है आपको पोस्टल ऑपरेशन का, तो वो आपको करना पड़ेगा। एज लिमिट की दोस्तों हम बात करें तो एज में दिक्कत किसी को नहीं होने वाली है। यहाँ पे मिनिमम अठारह है और मैक्सिमम चालीस साल है। और age will be determined as on the last date of submission of application. तो दोस्तों यहाँ पे चालीस साल है, अगर आप रिजर्व कैटेगरी से आते हो तो आपको यहाँ पे निश्चित ही आपको छूट मिलने वाली है। एस सी एस टी के लिए पाँच साल है, ओबीसी के लिए तीन साल है। इसके बाद दोस्तों आ, मैंने आपको बताया कि यहाँ पे दसवीं की परसेंटेज लगेगी। इसके बाद हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों आपको दसवीं पास रहना चाहिए। दसवीं पास के साथ आपको मैथमेटिक्स और इंग्लिश आपके पास दो सब्जेक्ट ज़रूरी हैं। जब भी आपने दसवीं पास की है तो मैथमेटिक्स और इंग्लिश के साथ आपको पास की होगी, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इन्होंने क्लियर किया हुआ है the applicant should have studied the local language that is name of the local language. जहाँ के भी हो आप, जहाँ से भी आप अप्लाई करना चाहते हो वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे नॉलेज ऑफ कंप्यूटर के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, नॉलेज ऑफ साइकिलिंग यानी कि आपको साइकिल चलाना आनी चाहिए, और एडिकेट मीन्स लाइवलीहुड। अब दोस्तों हम यहाँ पे वैकेंसियों की बात करें और यहाँ पे वैकेंसियों के साथ यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी दी है और इसके अलावा यहाँ पे लोकल लैंग्वेज दी है। दोस्तों मैंने पहले ही आपको बताया है कि आपको लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए, अगर नहीं आती आपको तो आप फॉर्म मत भरना। और अगर आप हिंदी वासी हो, जहाँ से भी आप हिंदी आपको आती है तो आप कम से कम कई राज्यों में यहाँ पे फॉर्म भर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों कि हिंदी के लिए इन्होंने यहाँ पे काफ़ी बिहार में आप भर सकते हो, छत्तीसगढ़ में भर सकते हो, हरियाणा में भर सकते हो, हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में, झारखंड में, मध्य प्रदेश में भर सकते हो आप, और नॉर्थन ईस्ट में भर सकते हो। तो दोस्तों अधिकतर मैं समझ रहा हूँ कि हिंदी भाषा वाले ही होंगे, तो यहाँ कई राज्यों में आप फॉर्म भर सकते हैं। मान लो मान लीजिए अगर आपके राज्य में कम वैकेंसी है तो आप दूसरे राज्य में भी यहाँ पे फॉर्म भर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे टोटल वैकेंसी होने वाली है बारह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस वैकेंसी। दोस्तों इसकी मैं पीडीएफ अपने जो टेलीग्राम चैनल है उसमें मैं डाल दूंगा, तो आप अच्छे से देख लेना किस राज्य में कितनी वैकेंसी है और किस भाषा के लिए कितनी वैकेंसी है। और दोस्तों एक बात और, इसमें आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए और साइकिल चलाना आना चाहिए, तभी आप इसमें फॉर्म भरना। और वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thank you so much.